हेलो दोस्तों, Smartphonekey चैनल में मैं आपका करता हूं दोस्तों स्वागत। दोस्तों, यदि आप अपनी बेटी का sukanya samriddhi का अकाउंट postoffice में खुलवाने के लिए जा रहे हैं तो अभी की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप ये postoffice का sukanya samriddhi का अकाउंट ओपनिंग फॉर्म आप कैसे भर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। आप जिस भी postoffice में sukanya samriddhi का अकाउंट खुलवा रहे हैं उस postoffice का नेम और एड्रेस यहाँ लिख देना होगा। फादर या मदर में से जो भी sukanya samriddhi का अकाउंट खुलवा रहा है उनकी फ़ोटो और यहाँ नेम यहाँ लिख देना होगा। यहाँ एस एस से लिख देना है, एस एस से यानी sukanya samriddhi अकाउंट, यहाँ जो है एस एस ए पे टिक यहाँ कर देना है। फिर आप नीचे आएंगे तो यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं account holder type. Account holder type में माइनर थ्रू गार्डियन पे यहाँ टिक कर देना है। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ जो है आपको अपनी बेटी का यहाँ नाम लिख देना है, यहाँ डेट ऑफ बर्थ लिख देनी है, जेंडर में यहाँ आपको एफ लिख देना होगा। एज प्रूफ के लिए आप बर्थ सर्टिफिकेट देने वाले हैं तो यहाँ बर्थ सर्टिफिकेट लिखकर बर्थ सर्टिफिकेट के ऊपर जो भी, अ, डॉक्यूमेंट नंबर लिखा होगा वो यहाँ आपको लिख देना होगा। आपको postoffice में पूछ लेना है कि sukanya samriddhi अकाउंट खुलवाने के लिए कितने अमाउंट की ज़रूरत होती है, वो अमाउंट लिखकर यहाँ पर उस अमाउंट को यहाँ वर्ड्स में यहाँ लिख देना है। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ जो है बेटी के फादर या मदर में से जो भी अकाउंट खुलवा रहा है उनका नेम यहाँ लिखना होगा। मान लीजिए बेटी के फादर यहाँ अकाउंट खुलवा रहे हैं अपना, तो फादर को अपना नेम लिखकर यहाँ जो है फादर को अपने फादर का नेम यहाँ लिखना है। और मान लीजिए यदि बेटी की मदर अकाउंट खुलवा रही है तो मदर को अपना नेम लिखकर यहाँ अपने हस्बैंड का नेम यहाँ लिखना होगा। फिर जेंडर, मेल है तो एम लिखिए, फीमेल है तो एफ लिखिए। यहाँ डेट ऑफ बर्थ लिखनी होगी, जो भी अकाउंट खुलवा रहा है फादर या मदर में से उनको अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ लिखनी है। यहाँ उनको अपना आधार कार्ड का आधार नंबर यहाँ लिखना है, पैन कार्ड का पैन नंबर यहाँ लिखना होगा। यहाँ एड्रेस यहाँ लिख देना है, यहाँ पर भी एड्रेस यहाँ लिखना है। एड्रेस दोनों सेम हो सकते हैं। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ मोबाइल नंबर लिख देना होगा। आईडी प्रूफ के लिए यदि आप पैन कार्ड दे रहे हैं तो यहाँ जो है पैन कार्ड लिखकर यहाँ जो है पैन कार्ड का पैन नंबर यहाँ लिख देना होगा। एड्रेस प्रूफ के लिए यदि आप आधार कार्ड दे रहे हैं तो यहाँ आप आधार कार्ड लिखकर यहाँ जो है आप अपने आधार कार्ड का आधार नंबर यहाँ लिख दीजिए। फिर आप नीचे आएंगे, बेटी के फादर या मदर में से जो भी अकाउंट खुलवा रहे हैं उनके सिग्नेचर यहाँ पे होंगे और यहाँ नेम लिखना होगा। इसके बाद आपको चलना होगा नेक्स्ट पेज की तरफ। नेक्स्ट पेज पर आ जाने के बाद यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं डिक्लेरेशन। आपको इन डिक्लेरेशंस को ज़रूर यहाँ पढ़ लेना है। यहाँ आपको एस एस ए पे टिक कर देना है। फिर आप नीचे आएंगे, बेटी के फादर या मदर में से जो भी sukanya samriddhi का अकाउंट खुलवा रहा है उनको यहाँ अपने सिग्नेचर यहाँ कर देने हैं। इसके बाद आप नीचे आएंगे, ये नॉमिनेशन का कॉलम है।
बेटी के फादर या मदर में से जो भी sukanya samriddhi का अकाउंट खुलवा रहे हैं उनका नेम यहाँ लिख देना है। यहाँ एस एस ए लिख देना है। एस एस ए यानी sukanya samriddhi अकाउंट। नॉमिनी आप जिसे भी बना रहे हैं उनको यहाँ नेम लिखकर उनका रिलेशनशिप में क्या लगता है वो यहाँ लिख देना है। नॉमिनी का है यहाँ एड्रेस यहाँ लिख देना है। यहाँ नॉमिनी की डेट ऑफ बर्थ यहाँ लिख देनी होगी। यहाँ हंड्रेड परसेंट लिख देना है। फिर आप नीचे आएंगे, बेटी के फादर या मदर में से जो भी sukanya samriddhi का अकाउंट खुलवा रहा है उनको यहाँ अपने सिग्नेचर यहाँ कर देने हैं। इसके बाद आपको चलना होगा नेक्स्ट पेज की तरफ। नेक्स्ट पेज पर आ जाने के बाद यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं नेम। तो यहाँ जो है बेटी का नाम लिखकर बेटी का sukanya samriddhi का अकाउंट जो भी खुलवा रहा है, फादर या मदर में से जो भी खुलवा रहा है उनको अपना नाम यहाँ लिख देना है। और बेटी के फादर या मदर में से जो भी sukanya samriddhi का अकाउंट खुलवा रहा है उनको यहाँ अपने सिग्नेचर यहाँ कर देने हैं और यहाँ फ़ोटो यहाँ अपनी लगा देनी होगी। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ बेटी का नाम लिखकर बेटी के साथ जो भी मतलब sukanya samriddhi का जो अकाउंट खुलवा रहा है उनको साथ में अपना नाम भी यहाँ लिख देना है। यहाँ एड्रेस यहाँ फिल कर देना है। एड्रेस फिल कर देने के बाद यहाँ जो है आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ लिख देना है। यहाँ आपको अपना आधार नंबर यहाँ लिख देना होगा और यहाँ जो है पैन कार्ड का पैन नंबर यहाँ लिख देना है। इसके बाद आप जब नीचे आएंगे यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी। आप प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के लिए आप पैन कार्ड दे रहे हैं तो यहाँ पैन कार्ड लिखकर यहाँ जो है पैन कार्ड का पैन नंबर यहाँ लिख देना है। और प्रूफ ऑफ एड्रेस के लिए यदि आप आधार कार्ड दे रहे हैं तो यहाँ आप आधार कार्ड लिखकर यहाँ जो है आपको अपने आधार कार्ड का आधार नंबर यहाँ लिख देना है। और बेटी का sukanya samriddhi का अकाउंट जो भी खुलवा रहा है फादर या मदर में से जो भी खुलवा रहा है उनको यहाँ अपने सिग्नेचर यहाँ कर देने हैं। इसके बाद आपको चलना होगा नेक्स्ट पेज की तरफ। नेक्स्ट पेज पर आ जाने के बाद जो है नेक्स्ट पेज जो है वो कैश डिपॉजिट स्लिप का है। तो आपको सबसे पहले जो है कैश डिपॉजिट स्लिप के ऊपर न्यू एस एस से लिख देना है, क्योंकि अकाउंट नंबर जो है आपको बाद में ही मिलेगा, तो इसलिए आपको कैश डिपॉजिट स्लिप के ऊपर न्यू एस एस से यहाँ लिख देना है। आप जिस भी postoffice में sukanya samriddhi का अकाउंट खुलवा रहे हैं उस postoffice का नेम लिख देना होगा। आप जिस दिन इस फॉर्म को postoffice में जमा करेंगे उस दिन की डेट यहाँ आपको लिख देनी होगी। फिर आपको यहाँ एस एस ए पे यहाँ टिक कर देना है। अकाउंट नंबर तो आपको बाद में ही मिलेगा, इसलिए आप नहीं भर पाएंगे। यहाँ जो है बेटी का नाम लिखकर बेटी का अकाउंट जो भी खुलवा रहा है फादर या मदर में से उनको साथ में अपना नाम लिखना होगा। आप जितना अमाउंट जमा करा रहे हैं उस अमाउंट को यहाँ वर्ड्स में यहाँ लिख दीजिए। आप कैश से पेमेंट करने वाले हैं तो आप कैश लिख दीजिए। जितना अमाउंट आप जमा करा रहे हैं उस अमाउंट को यहाँ वर्ड्स में यहाँ लिख दीजिए। इसके बाद आप इधर आएंगे, यहाँ पर भी आपको ऊपर न्यू एस एस ए यहाँ लिख देना है। अकाउंट टाइप में यहाँ आपको एस एस ए पे टिक कर देना है। आप जिस भी postoffice में sukanya samriddhi का अकाउंट खुलवा रहे हैं उस postoffice का नेम यहाँ लिख देना है। अकाउंट नंबर तो है आपको बाद में ही मिलेगा। आप जिस दिन इस फॉर्म को जमा कराएंगे postoffice में उस दिन की डेट यहाँ आपको लिख देनी है।
यहाँ पर जो है बेटी का नाम लिखकर बेटी का जो भी अकाउंट खुलवा रहा है, फादर या मदर में से जो भी अकाउंट खुलवा रहा है उनको अपना नाम साथ में लिख देना है। जितना अमाउंट आप जमा करा रहे हैं उस अमाउंट को यहाँ वर्ड्स में यहाँ लिख दीजिए। आप पेमेंट कैश से करने वाले हैं तो आप कैश लिख दीजिए। आप जितना अमाउंट आप जमा करा रहे हैं उस अमाउंट को यहाँ लिख दीजिए। और फादर मदर में से जो भी इस फॉर्म को postoffice में जमा कराने वाले हैं उनको यहाँ अपने सिग्नेचर यहाँ कर देने हैं। इसके बाद मैं आपको बता देता हूँ कि sukanya samriddhi का अकाउंट खुलवाने के लिए आपको किन किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, वह मैं आपको बता देता हूँ। फिर भी आपको जो है postoffice में आपको पूछ लेना है कि sukanya samriddhi का अकाउंट खुलवाने के लिए किन किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। जितना मुझे पता है वह मैं बता देता हूँ। बेटी के आधार कार्ड की एक ज़रूरत पड़ती है अकाउंट खुलवाने के लिए sukanya samriddhi का, बेटी का बर्थ सर्टिफिकेट, फादर या मदर में से जो भी sukanya samriddhi का अकाउंट खुलवा रहे हैं उनका आधार कार्ड, फादर या मदर में से जो भी sukanya samriddhi का अकाउंट खुलवाने जा रहे हैं उनका पैन कार्ड। जितना मुझे पता है sukanya samriddhi अकाउंट खुलवाने के लिए जिन जिन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है वह मैंने आपको बता दिया है। फिर भी आपको postoffice में पूछ लेना है कि sukanya samriddhi का अकाउंट खुलवाने के लिए किन किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है। तो आशा है दोस्तों अभी की वीडियो में मैंने आपको जो जो जानकारी दी है आपको पसंद आई होगी। वीडियो आयो पसंद तो यार लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है Smartphonekey चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा Smartphonekey चैनल को। और अभी तक आपने घंटे को नहीं दबाया तो यार ज़रूर यार आप घंटे को ज़रूर दबा दीजिए, आप घंटे को बिना दबाए ही चले जाते हैं इस वीडियो से। तो अभी की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।